हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं इनकम टैक्स। इनकम टैक्स के अंदर हमने अभी तक क्या किया है ये देखिए। हमने अभी तक इनकम फ्रॉम सैलरी हेड कर लिया, हमने इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी कर लिया, इनकम फ्रॉम पीजीबीपी यानी कि profit and gain from business and profession कर लिया, इनकम फ्रॉम Capital gain भी कर लिया। टोटल फाइव हेड होते हैं इनकम टैक्स के अंदर इनकम के, उसमें से चार हेड हमने कंप्लीट कर लिए। लास्ट एंड फाइनल हेड बचा हुआ है इनकम फ्रॉम other sources. ये हेड हम आज स्टार्ट कर रहे हैं। और इनकम फ्रॉम other sources के अंदर किसी सी किसी भी एसएससी की आ, किसी भी पर्सन की वो इनकम आती है जो इन चार हेड के अंदर नहीं आई, जो इनकम सैलरी में नहीं ऐड हुई, जो इनकम हाउस प्रॉपर्टी में, पीजीबीपी में और Capital gain में, इन चार हेड में जो भी इनकम टैक्सेबल नहीं हो पाई उसको अब हम टैक्सेबल कर देंगे इनकम फ्रॉम other sources के अंदर। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा अब मिक्स वाला चैप्टर होगा ये, जो वहाँ नहीं आया वो सब यहाँ आएगा, ठीक है। छोटा सा चैप्टर, ज़्यादा लेंदी नहीं है। सो, हमारा हेड नंबर फिफ्थ है इनकम फ्रॉम other sources, ठीक है। इनकम फ्रॉम other sources, इस चैप्टर के अंदर या इस इनकम के हेड के अंदर कम से कम तीन चार लेक्चर लगेंगे। आज के लेक्चर के अंदर मैं आपको ये बता दूंगा कि कौन कौन सी इनकम होती है जो इसके अंदर टैक्सेबल होती है, इस हेड के अंदर इंक्लूड किया जाएगा उस इनकम को। आने वाले लेक्चर के अंदर हम उस इनकम के बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे, कुछ डिडक्शन वगैरह पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। इसको लगा देता हूँ यहाँ पर और हम स्टार्ट कर देते हैं कि भैया कौन कौन सी इनकम है जो इसके अंदर इंक्लूड होगी। तो उसकी मैं आपको यहाँ पर लिस्ट वन बाय वन करके लिखा दूंगा, ठीक है। आप ये अगर लिस्ट याद कर लेते हैं तो भी आपका काम काफ़ी हद तक इजी हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या क्या है इसके अंदर। सबसे फर्स्ट आता है डिविडेंड इनकम। तो यहाँ पहले लिख देते हैं एक बार, इनकम फ्रॉम other sources में कौन कौन सी इनकम्स आती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इनकम को बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे फर्स्ट आती है इसके अंदर डिविडेंड इनकम। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? लाभांश से आय। हिंदी में डिविडेंड को लाभांश बोलते हैं ना, लाभांश से आय। इनसे रिलेटेड थोड़ा सा मैं आपको बताता भी जाऊंगा कि हम किसी भी कंपनी के जब शेयर्स बाय कर लेते हैं तो सामने वाली कंपनी हमको क्या देती है? डिविडेंड देती है। तो वैसे इंडियन कंपनी से जो डिविडेंड होता है वो एग्जम्प्ट होता है, लेकिन फॉरेन कंपनी अगर डिविडेंड देती है तो वो टैक्सेबल होता है। तो वो जो डिविडेंड इनकम है वो यहाँ पर टैक्सेबल होगी। अब उसको कैसे एग्जम्प्ट करना है, कैसे नहीं करना है, वो आगे हम डिटेल में और पढ़ेंगे। लेकिन डिविडेंड की इनकम सिर्फ और सिर्फ अदर सोर्सेज हेड के अंदर आएगी और किसी भी हेड के अंदर नहीं आएगी। नेक्स्ट आता है कैजुअल इनकम, ठीक है। कैजुअल इनकम मतलब कैजुअल इनकम में कौन कौन सी इनकम शामिल होती है, तो इसके अंदर देखिए आप कौन कौन सी इनकम शामिल होती है। जैसे अगर आपने कोई लॉटरी, आकस्मिक है आप कुछ कह सकते हैं, लॉटरी जीत ली आपने, है ना, विनिंग फ्रॉम लॉटरीज, कोई आपने लॉटरी से पैसा जीत लिया, अब वो ना तो सैलरी है, ना Capital gain है, ना पीजीबीपी है, ना हाउस प्रॉपर्टी है, तो उसको यहाँ इंक्लूड कर देंगे। ये सब कैजुअल इनकम के अंदर आएगा। क्या क्या आएगा? Winning from lotteries, crosswords, crosswords वगैरह खेलते हैं ना लोग, उसको मैच करा देते हैं फिर विन कर देते हैं, या पजल्स, क्रॉसवर्ड्स पजल्स जो आती है ना पुराने टाइम में न्यूज़पेपर में आती थी काफ़ी, वो है। या आपने कोई रेस वगैरह लगवाई है, आपने रेस मतलब आपने हॉर्स रेस वगैरह के अंदर कोई पैसा लगाया और वहाँ से आपका जो घोड़ा है वो जीत के आया पैसा। तो रेसेस में इंक्लूड क्या क्या होगा, जैसे हॉर्स रेस हो गया, कार्ड गेम है अगर आपका कोई कोई गेम खेल लिया आपने, या any other and other games, कोई भी गेम से आप पैसा जीतते हैं, या फिर आप गैम्बलिंग करते हैं, आप गैम्बलर हैं, मतलब आप नहीं, जो एसएससी है और गैम्बलिंग करके पैसा कमाता है, और आप शर्तें लगाते हैं, बेट लगाते हैं, एक्सेट्रा। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने नाम सुना होगा, अगर प्रैक्टिकली देखें तो ड्रीम इलेवन, उस पर अगर आपने कुछ पैसा लगाया और पाँच हज़ार रुपये लगाए और आप आठ हज़ार रुपये जीत गए, पाँच अपने और तीन दूसरे, तो वो जो तीन हज़ार रुपये आपने जीते हैं वो किसके अंदर टैक्सेबल होंगे? Income tax के हिसाब से। इसके अंदर income from other sources के अंदर। और क्या, नेक्स्ट आता है थर्ड नंबर। थर्ड नंबर में आता है आपका कंसिडरेशन रिसीव्ड। ये अच्छा पॉइंट है, इसको हम आगे डिटेल में एक बार पढ़ेंगे और इसके ऊपर मैं न्यूमेरिकल भी करवा दूंगा आपको, लेकिन एक बार लिखा देता हूं ताकि पता रहे कि भैया हाँ ये वाला पॉइंट है। Consideration received in excess of, consideration received in excess of FMV, FMV मतलब fair market value of FMV, fair market value of shares of a closely held company.
Where such share, where such shares are issued at, issued at premium. अब इसमें क्या है, सिंपली है मैं बता देता हूं इसमें क्या है। अगर आप कोई कंपनी शेयर इशू कर रही है, कंपनी और क्या कर रही है, शेयर इशू कर रही है, और शेयर किस पे इशू कर रही है, प्रीमियम पर। शेयर किस पे इशू कर रही है, प्रीमियम पर। लेकिन प्रीमियम की जो प्राइस है वो एफएमवी से ज़्यादा है। जैसे कोई शेयर है उसकी फेस वैल्यू है, फॉर एग्जांपल के लिए कोई शेयर है और उसकी फेस वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, फेस वैल्यू कितनी है हंड्रेड, लेकिन उसकी एफएमवी फेयर मार्केट वैल्यू जो है वो है एक सौ दस, और आपकी जो इशू प्राइस है, इशू प्राइस, अब आप सौ रुपये का शेयर प्रीमियम पे इशू करोगे तो मतलब सौ से ज़्यादा में इशू करोगे, आपकी इशू प्राइस है एक सौ तीस रुपये फॉर एग्जाम्पल के लिए, वन थर्टी रुपीज़। तो यहाँ पर अब आपको यहाँ पर कंसिडरेशन जो है, ऐसा कंसिडरेशन जो फेयर मार्केट वैल्यू से ज़्यादा है और प्रीमियम पे है, तो आप इशू प्राइस कितना है वन थर्टी और एफएमवी कितना आपका एक सौ दस, तो इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो आपकी जो इशू प्राइस है वो एफएमवी से कितनी ज़्यादा है कि बीस रुपये, तो बीस रुपये पर शेयर जो है यहाँ पर इनकम टैक्सेबल हो जाएगी। अब मान लेते हैं आप एक हज़ार शेयर पे कर रहे थे ये, तो कितने हो गए बीस हज़ार रुपये। ओके, तो वो यहाँ इनकम मानी जाएगी। तो इस तरीके से ये है कंसिडरेशन रिसीव्ड इन एक्सेस। अगर एफएमवी पे जो शेयर है वो हेल्ड करती है कंपनी कोई, और शेयर इशू जो किए जाते हैं वो प्रीमियम पे किए जाते हैं, ठीक है। Next, sorry, fourth number point. अब इस चैप्टर में बचा कुचा आता है, बचा कुचा तो सब ऐसा ही होगा ना, मेन मेन तो सब इनकम उन चार हेड्स में आ गई। अब ये तो अदर सोर्सेज हैं। अगर इंटरेस्ट रिसीव कर रहे हो आप, इंटरेस्ट रिसीव्ड ऑन कंपनसेशन, कोई क्षतिपूर्ति आपको मिलनी थी लेकिन टाइम पे नहीं मिली तो उसके ऊपर आपको ब्याज मिल रहा है, तो क्षतिपूर्ति नहीं, कंपनसेशन नहीं, उसके ऊपर मिलने वाला interest income from other sources के अंदर टैक्सेबल होगा। और ये इंटरेस्ट अगर एनहांस कंपनसेशन पे है तो भी चलेगा। एनहांस्ड कंपनसेशन, एनहांस्ड कंपनसेशन क्या होता है पता है आपको? कि फॉर एग्जाम्पल के लिए गवर्नमेंट ने आपकी कोई ज़मीन जो है कंपलसरी एक्वायर कर ली और आपको जो है कुछ पैसे पकड़ा दिए, मान लेते दस लाख रुपए पकड़ा दिए कि ये आपका कंपनसेशन, यहाँ से हाईवे निकलेगा, ये ज़मीन हमको दे दो।
ठीक है, अब 10 लाख रुपए आपको दे दिए, लेकिन बाद में लगा यार 10 लाख तो बहुत कम दिए, तो आपने कोर्ट में केस कर दिया कि कंपनसेशन बढ़ाओ। अगर आप कोर्ट से केस जीत जाते हैं और कोर्ट बोलता है नहीं भैया 10 लाख तो कम है, कम से कम इनको 13 लाख रुपए मिलने चाहिए, 3 लाख रुपए और दो, गवर्नमेंट को बोलता है कि भाई इसको दो, तो 3 लाख गवर्नमेंट देगी। तो ये जो कंपनसेशन आपको क्षतिपूर्ति मिल रही है एनहांस्ड है। एनहांस मतलब आपने इसको बढ़ाया है, या उस गवर्नमेंट को बोलकर या के, केस लगाकर कैसे ना कैसे करके वो एनहांस हो गया कंपनसेशन। तो चाहे कंपनसेशन हो यानी कि क्षतिपूर्ति हो या बढ़ी हुई क्षतिपूर्ति हो, दोनों के ऊपर अगर आपको इंटरेस्ट मिलता है तो वो इस इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर टैक्सेबल होगा। नेक्स्ट है, अगर आप फॉरफीचर कर लेते हैं, फॉरफीचर क्या कर लेते हैं, कोई एडवांस है ना, एडवांस कोई आपको किसी ने एडवांस दिया और आपने उसको फॉरफीचर किया। ऐसा होता है ना कई बार कि हमको कोई प्रॉपर्टी खरीदनी हो, फॉर एग्जांपल के लिए हम कुछ बीस हज़ार रुपये उसको एडवांस दे दिए और बुक करा दी कि एडवांस रखो, बाद में बाकी का पैसा दे के एग्रीमेंट बना लेंगे, लेकिन बाद में हमारा मन चेंज हो गया, नहीं ये प्रॉपर्टी हम नहीं लेंगे, तो वो जिसको हमने बीस हज़ार रुपये दे दिए वो हमारे बीस हज़ार रुपये हमें वापस थोड़ी देगा। वो उसने क्या कर लिया, उसको जिसको पेशगी बोलते हैं, है ना, तो वो उसको क्या कर लेगा, उसकी हो गई वो, तो वो बीस हज़ार रुपये उसके लिए इनकम है, लेकिन इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर आएगी। तो ये पॉइंट मैं लिखा देता हूं, समझा मैंने दिया क्या है, ये है एडवांस फॉरफीचर या forfeited due to failure of negotiation. Negotiation मतलब मोल भाव जो है वो फेल हो गया। नेगोशिएशंस फॉर ट्रांसफर ऑफ, क्या ट्रांसफर कर रहे थे, transfer of a capital asset, कोई कैपिटल एसेट ट्रांसफर कर दी थे, एडवांस पैसा आपको मिल गया, इस बार आप ट्रांसफर कर रहे थे, अपने आप के ऊपर ले लो, किसी ने आपको बीस हज़ार रुपये एडवांस दे दिया, आपने बोला ठीक है बाकी का पैसा देना, एग्रीमेंट बना लेंगे। अब नेगोशिएशन बैठा नहीं और बात बिगड़ गई, तो अब एडवांस पैसा हम उसको वापस थोड़ी देंगे, लेकिन वो हमारे लिए इनकम तो हो गई, लेकिन कौन सी income, income from other sources के अंदर आएगी। सॉरी, नेक्स्ट आता है अगर सिक्स नंबर, इसको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा लेकिन लिख रहा हूं, सम ऑफ मनी, कोई पैसा, पैसों का योग और property received by any person, ये सेक्शन नंबर 56 के अंदर आएगा ये, ठीक है।
और क्लोज टू, ठीक है, उसके अंदर आएगा ये। मतलब किसी गिफ्ट वगैरह के है ना वो मामला है ये पूरा, कि अगर कोई गिफ्ट वगैरह के रूप में आपको कोई मनी वगैरह मिल जाती है या प्रॉपर्टी मिल जाती है आपको किसी पर्सन से, या कोई पर्सन रिसीव करता है पैसा या प्रॉपर्टी गिफ्ट के रूप में या किसी और रूप में विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन, बिना पर्याप्त प्रतिफल के, तो वो यहाँ पर टैक्सेबल हो जाएगी income from other sources के अंदर। लेकिन इसका पूरा चार्ट बनेगा 56 सेक्शन का, मैं बनवाऊंगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट है सेवन पॉइंट, वो है compensation. Compensation received on termination of employment. किसी को नौकरी से निकाला जा रहा है, बहुत सारी न्यूज़ देखी होगी ना कि आज जो है ट्विटर ने इतने लोगों को निकाला, आज इसने इतने लोगों को निकाला, आज कंपनी ने इतने लोगों को निकाला। लेकिन आप अगर निकाल रहे हो तो सामने वाला अगर एम्प्लॉय, कर्मचारी, मान लेते हैं हम कर्मचारी है, हम आ, जो है उससे कंपनसेशन मांगते हैं, भैया ऐसे कैसे हटा दिया, कुछ तो क्षतिपूर्ति देनी पड़ेगी। तो कंपनसेशन हम सैलरी के अलावा जो रिसीव करते हैं वो सैलरी में नहीं जाएगा, वो यहाँ आएगा, income from other sources के अंदर वो टैक्सेबल होगा। टर्मिनेशन मतलब हटाना हो गया। लास्ट एंड फाइनल पॉइंट है वो है भैया आपका यहाँ पर ऐसी इनकम, ऐसी इनकम, ठीक है, कैसी इनकम अभी बताते हैं, ये थोड़ा पॉइंट गलत लिख दिया था मैंने, यहाँ पर है सेवन्थ, ये है एट्थ, ये सेवन्थ और ये है एट्थ लास्ट। ऐसी इनकम जो पीजीबीपी में टैक्सेबल नहीं हुई वो यहाँ होगी। The following income, the following income if not chargeable, if not chargeable under the head PGBP। ये जो इनकम मैं अभी आपको बताऊंगा ये पीजीबीपी में अगर चार्ज नहीं हुई तो यहां होगी। कौन कौन सी है? Any sum received by an employer, by an employer, employer, employee नहीं boss, from his employees, from his employees, कोई भी ऐसा पैसा जो इस बार उल्टी गंगा बह रही है, एम्प्लॉय से मिल रहा है एम्प्लॉयर को। अब एम्प्लॉय क्यों देगा? क्योंकि एज अ कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन के लिए किस चीज का contribution? Contribution to any provident fund, provident fund या superannuation fund, superannuation fund या any welfare fund, fund of employees, ठीक है। नेक्स्ट है interest on securities, interest on securities, securities के ऊपर कोई इंटरेस्ट मिल रहा है तो वो भी यहां आ जाएगा। और income from, income from letting out on hire of machinery plant या फर्नीचर, आपने जो मशीन प्लांट या फर्नीचर को, मशीन प्लांट या फर्नीचर को कैसे दे दिया, किराए पे दे दिया, हायर मतलब किराए पे दे दिया, उससे आपको कोई रेंट रिसीव हो रहा है, कोई इनकम हो रही है, तो वो भी यहां पर टैक्सेबल हो जाएगी। Any sum received under keyman insurance policy, any sum received under keyman insurance policy. अब देखो यहां पर यह समझना, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होती है। कई बार संस्था जो होती है, जो अपना सबसे बेस्ट एम्प्लॉय होता है, उसके बिना थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो सकता है अगर वो इधर उधर हो जाए तो। वो पूरा व्यापार के मतलब क्या बोलते हैं, नींव है वो, तो कंपनी पूरी उस पर डिपेंड है। तो कंपनी ऐसे आदमी का इंश्योरेंस करवा देती है कि अगर ये छोड़ के चला गया ना तो बिजनेस थोड़ा डामाडोल हो जाएगा और ऐसा दूसरा आदमी ढूंढने में और सेटअप करने में टाइम लगेगा। तो उसकी कंपनसेशन इंश्योरेंस कराने की वजह से इंश्योरेंस कंपनी पैसा दे देती है कि उसके जाने से कंपनी को कितना लॉस होगा। अगर ये कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी जो है ये उस एम्प्लॉय के लिए करा रखी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कंपनी में करा रखी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर ये सीईओ वगैरह उन्होंने अपने नाम से करवा रखी है कि उसके जाने से सीईओ वगैरह जो होते हैं, मैनेजर वगैरह होते हैं, उनको पैसा मिलेगा, तो फिर वो उनका income from other sources के अंदर आके टैक्सेबल हो जाएगा। ओके, इसके अलावा deemed income, deemed income under section 59, ये 59 वाले सेक्शन के अंदर जितनी भी डीम्ड इनकम है वो सारी की सारी यहाँ, यहाँ पर income from other sources के अंदर टैक्सेबल होगी। तो ये मैंने आपको कितने पॉइंट बताए, 8 पॉइंट बताए। आप इन 8 पॉइंट में से कोई भी इनकम आपको कहीं भी दिख जाए तो उसको income from other sources के अंदर आपको टैक्सेबल करना है। ओके, ठीक है। आगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इस चैप्टर के बारे में थोड़ा और हम डिटेल में अच्छे से पढ़ेंगे।
आज के लिए इतना ही। ये जो लिखा है अगर आपको ये चाहिए तो एक मिनट वेट कीजिए आप, मैं आपको दे देता हूँ। हम्म, ये यहाँ पर कुछ कोड आएगा, उसको आप स्कैन कर लेना तो ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा। मेरे को बार बार अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये क्यूआर कोड आ गया, देखो, इसको स्कैन कर लीजिए, ये जो मैंने करवाया ये पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, अगर अच्छा लग रहा है, हेल्प मिल रही है तो और लोगों की हेल्प कीजिए, और बच्चों की हेल्प कीजिए, शेयर कीजिए and like, share, comment, subscribe जो आप चाहें इनमें से ज़रूर कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।